हाय डियर स्टूडेंट, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने इस चैनल पर। और आज के इस video में हम बात करने वाले हैं class 10th के mathematics में एक area related to circle chapter, उसमें आपसे हम बात करेंगे segment of a circle and its area, यानी किसी वृत्त के वृत्तखंड के बारे में बात करेंगे और उसी के साथ साथ उसके क्षेत्रफल को भी कैसे कैलकुलेट किया जाता है, ये सारी चीज़ों को कैलकुलेट हम लोग करके बाकायदे वेरीफाई भी करते हैं फार्मूले को और फिर एक क्वेश्चन को सॉल्व करके भी देखते हैं किस तरीके से ये सब कुछ सॉल्व होता है। सबसे पहले हम बात कर लें यहाँ पे क्या है, एक circle है। इस circle का ये क्या हो जाता है, सेंटर ओ हो जाता है। इस सेंटर ओ से हम क्या कर लेते हैं काम, और यहाँ पे एक कार्ड ले लेते हैं। कार्ड मतलब आप हिंदी में समझ सकते हैं वो क्या है, जीवा है। इसका नाम क्या रख दिया हमने, पी क्यू। चलिए एक हो गया पी और ये हो गया क्यू। और इस कार्ड पी क्यू को आपसे बता दें, कार्ड क्या होता है, सरकमफ्रेंस के किन्हीं भी दो पॉइंट को आप क्या कर दीजिए, मिला दीजिए, ठीक है। सरकमफ्रेंस का कोई भी दो पॉइंट अगर आप मिला देंगे तो वो क्या बन जाएगा, कार्ड बन जाएगा, जिसे क्या कहते हैं, जीवा कहते हैं, ठीक है। अब इसी कार्ड को ओ से पी को आप क्या कर दीजिए, मिला दीजिए। हमने इसको क्या कर दिया, इस तरीके से मिला करके एक ट्रायंगल बना दिया। अगर इस circle का रेडियस क्या हो, आर हो, और ये भी क्या हो, रेडियस are होगा ही, क्योंकि एक circle का रेडियस हमेशा क्या होता है, सेम होता है, कहीं से भी आप ड्रा कर लीजिए, वो रेडियस यानी त्रिज्या आपका क्या होगा, हमेशा समान होगा। हम बात करने वाले थे segment ऑफ ए circle के। यहाँ पे segment कौन होगा, तो आपसे बात कर लें, ये जो कार्ड था पी क्यू, उस कार्ड पी क्यू के द्वारा ही इस वृत्त को या circle को ये क्या कर दिया, दो भागों में बांट दिया है। एक देख रहे हैं जिस पोर्शन को हम शेड कर रहे हैं वो पोर्शन यहाँ पे माइनर segment कहलाता है, और जो टोटल बच गया ट्रायंगल को सम्मिलित करते हुए, यानी इसके ऊपर का पोर्शन, इस कार्ड के ऊपर का पोर्शन circle का जितना भी है उसको मेजर segment कहते हैं। और इसको क्या कहेंगे, जिस पोर्शन को हमने सेट कर दिया वो क्या है, माइनर segment है। तो चलिए इसका नाम हमने रख दिया माइनर segment, ठीक है, segment आपका ये क्या हो जाएगा, यहाँ से माइनर segment. और उसी के साथ साथ तो जो बचा हुआ पोर्शन है वो क्या है, मेजर segment है। चलिए इसको भी हमने लिख दिया, ये क्या हो गया, मेजर segment हो जाता है, ठीक है, मेजर segment हो गया। तो मेजर segment और माइनर segment अगर आप जान गए हों तो अब हम बात करेंगे उससे को एरिया को कैसे कैलकुलेट करते हैं। आपको इससे पहले हम बता दें, ये जो कार्ड पी क्यू है वो कार्ड पी क्यू यहाँ पर कोई ना कोई क्या किया होगा, एंगल बनाया होगा, और उस एंगल को हम यहाँ पे क्या सपोज करने वाले हैं, थीटा सपोज करने वाले हैं। ये एंगल क्या है, यहाँ पर एंगल पी ओ क्यू कितना है, थीटा डिग्री एंगल है, ठीक है, कितना डिग्री है, थीटा डिग्री।
अभी इसी थीटा को ही हम ड्रॉ तो करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे हम बात किए थे, इससे पहले वाले पोर्शन में जब हम लोग वहाँ पे त्रिज्य खंड के क्षेत्रफल की बात किए थे, यानी सेक्टर का जो एरिया की बात थी, उस सेक्टर में भी इतना टोटल पोर्शन आ रहा था। ये इस तरीके से ये पूरा का पूरा पोर्शन क्या था, सेक्टर का हिस्सा है। यानी किसी सर्कल के सेक्टर की अगर हम बात करेंगे तो इस ट्रायंगल का एरिया प्लस इस segment का एरिया आपस में क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। यानी जो सेक्टर का एरिया बना हुआ है वो दो अलग-अलग तरीके के रीजन को ऐड करने से बना हुआ है। एक तो माइनर segment, दूसरा क्या है यहाँ पे जो ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल के एरिया को ऐड कर लेने से क्या बन जाता है, यहाँ आपका ये segment बन, हाँ सॉरी segment नहीं सेक्टर बन जाता है। वो सेक्टर यानी त्रिज्यखंड बन जाता है। अब हम क्या करें, अगर हम किसी तरीके से सेक्टर के एरिया को निकाल लेते हो तो उसी में इस ट्रायंगल के एरिया को क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। और ऐसा करते ही ये जो शेड रेड रीजन है उसका आपको क्या मिल जाएगा, एरिया मिल जाएगा। ये हमारा उद्देश्य है काम करने का, बिल्कुल एम है। इसी एम के अकॉर्डिंग हम काम करेंगे। सबसे पहला काम क्या करते हैं, इस वहाँ पे सेक्टर के एरिया को कैलकुलेट करते हैं। सेक्टर के एरिया में से ट्रायंगल के एरिया को माइनस करेंगे। लेकिन एक खास बात बात बता दें आपको, हम यहाँ पे इस ट्रायंगल का एरिया आप कैसे निकालेंगे, उसके लिए सबसे पहला काम यहाँ से क्या करते हैं, एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रा कर देते हैं इस तरीके से। यहाँ पे ये 90 डिग्री ये बना लेता है। इसका नाम हमने रख दिया क्या चीज़, अगर ये पी क्यू था कार्ड, यहाँ पे इसका नाम हम रख देते हैं क्या है, यम है। चलिए ये यम हो गया। तो ये पॉइंट यम जो है यानी ओपी यहाँ पे क्या हो गया, ये जो ओपी है सॉरी ओएम है वो पी क्यू पे क्या है, परपेंडिकुलर, ये 90 डिग्री बना रखा है। ठीक, अगर ये 90 डिग्री बना रखा है तो किसी तरीके से हमको क्या कर लेना है, अगर एरिया चाहिए तो हमको ये एम क्यू या फिर पी क्यू कैलकुलेट कर लेना है। जब इसको हम इस तरीके से ड्रा करते हैं लाइन ओ एम, तो ये जो टोटल थीटा एंगल था वो थीटा एंगल दो बराबर भागों में बट जाता है, यानी थीटा बाई टू और थीटा बाई टू में ये बट जाएगा। दोनों को ऐड कर लेंगे तो टोटल कितना हो जाएगा, आप यहाँ पे लिख सकते हैं angle P O Q is equal to क्या है, थीटा है। इसको हम लोग लेटेस्ट सपोज that में रख देते हैं पी ओ क्यू, और पी ओ एम भी लिख देते हैं, angle P O M is equal to angle Q O M is equal to लिख देते हैं Q O M is equal to theta by two. इस तरीके से ये तो हमको मिल गया। अगर हम इस ट्रायंगल की बात कर लें, हम क्या चाहते हैं, इस पी क्यू का लेंथ चाहते हैं। अगर ये पी क्यू लेंथ मिल जाए तो हम एरिया बहुत आराम से कैलकुलेट कर सकते हैं। देखिएगा कैसे। अभी तो यहाँ पे हम इन ट्रायंगल किसकी बात कर लें, triangle O M Q, O sorry यहाँ पे ट्रायंगल का सिंबल बना लेना चाहिए, triangle O M Q, in triangle O M Q यहाँ पे हम क्या अप्लाई कर लें, हमको ये चीज़ चाहिए एम क्यू। तो ये क्या है, यहाँ पे थीटा बाई टू के सामने अगर ट्रिग्नोमेट्री को इस्तेमाल करें तो ये एक्यूट एंगल ट्रायंगल है, इस एक्यूट एंगल के सामने ये जो साइड होगी वो क्या होगी, परपेंडिकुलर होगी एम क्यू, और ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। यहाँ पे यही एक चीज़ ध्यान रखना है, थीटा बाई टू के सामने जो साइड है एम क्यू वो क्या है, परपेंडिकुलर है, और ये क्या है, बेस है। तो परपेंडिकुलर और हाइपोटेनियस में किस चीज़ का रिलेशन होता है, साइन का होता है। तो sine theta by two is equal to जब लिखिएगा तो परपेंडिकुलर अपान हाइपोटेनियस यानी एम क्यू अपान लिख पाएंगे आपकी, आप क्या ओ क्यू लिख पाएंगे। एम क्यू आपका क्या है, स्मॉल are है, और ओ यहाँ पे देखिए एम क्यू, सॉरी हाँ एम क्यू तो आपको कैलकुलेट करना है, एम क्यू आप क्या करोगे, कैलकुलेट करोगे। ओ क्यू यहाँ पे क्या है देख सकते हैं, स्मॉल are है, तो M Q is equal to अगर यहाँ से लिखा जाएगा तो आर आ जाएगा इसके साथ मल्टीप्लाई में साइन थीटा बाई टू हो जाता है ये, ठीक। अब इसी तरीके से अगर हम बात कर लें पूरा पी क्यू कितना हो जाएगा, तो P Q is equal to two M Q भी होता है। एक बात बात बता दें, किसी सर्कल में अगर कोई कार्ड पे परपेंडिकुलर ड्रा किया जाता है तो ये परपेंडिकुलर, ये लंब इस पी क्यू को दो बराबर भागों में बांट देता है, यानी ये पार्ट इस पार्ट के क्या होगा, बराबर होगा, यानी M Q is equal to P M होगा। अगर ये दो बराबर भागों में बट गया तो P Q is equal to two M Q हम लिख सकते हैं, और यहाँ से एम क्यू की वैल्यू को रख दें तो ये हो जाएगा two R sine theta by two हो जाता है। एक बात और बता दें, ये केवल एंगल का कोण का ही है ये थीटा बाई टू, ठीक है, ये नहीं कि साइन के भी अपान में है बाई टू, ठीक है, तो केवल एंगल यानी कोण का ही है ये थीटा ओनली बाई टू। तो इस तरीके से पी क्यू हम कैलकुलेट कर लिए। अब हम क्या कैलकुलेट करना चाहते हैं, ये ओ एम, ओ एम कैसे कैलकुलेट करें। देखिएगा रेडियस हमको यानी हाइपोटेनियस पता है, 90 डिग्री के सामने जो साइड होता है ट्रायंगल का वो कौन होता है, हाइपोटेनियस होता है, यानी कर्ण होता है। तो कर्ण और बेस में रिलेशन चाहिए, क्योंकि इसके सामने तो परपेंडिकुलर हो गया, ये बचा कौन आपका अभी बेस बचा इस राइट एंगल ट्रायंगल में। बेस और हाइपोटेनियस में जो रिलेशन होता है फिर से एक बार अप्लाई कर लें, यहाँ लिख पाएंगे हम लोग कास थीटा बाई टू, और कास थीटा बाई टू की जब बात कर लेंगे तो बेस अपन हाइपोटेनियस हो जाएगा, बेस आपका ओ एम और हाइपोटेनियस हो जाएगा क्या चीज़, ओ क्यू। चलिए लिख देते हैं ओ क्यू। ओ एम की वैल्यू अपने पास क्या है नहीं पता हमको, ओ एम को ओ एम रहने देते हैं, ओ क्यू लेकिन पता वो क्या है, स्मॉल are है। तो O M is equal to यहाँ से अगर लिखिएगा तो आपको क्या मिल जाएगा, O M is equal to R cos theta हो जाएगा। चलिए लिख दीजिए R cos theta by two हो जाता है, ठीक है। इस तरीके से ओ एम भी हम कैलकुलेट कर लिए। अब इस ट्रायंगल के एरिया की बात कर लें तो एरिया ऑफ ट्रायंगल कौन सा, ओ पी क्यू। तो बात कर लें तो area of ट्रायंगल कौन, O P Q, O P Q is equal to one upon two base into height. Base यहाँ क्या है, पी क्यू है और हाइट कितना है, ओ एम है, तो लिख लीजिए ओ एम। वन बाई टू ले लीजिए, पी क्यू की वैल्यू जस्ट अभी निकाला गया two R sine theta by two into O M की वैल्यू हमने अभी जस्ट कैलकुलेट किया कितना, R cos theta by two. इस तरीके से यहाँ से अगर आप इसको सिंप्लीफाई करें तो आर आर क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो one by two R square लिख दीजिएगा और इसको लिखिएगा two sine theta by two into cos theta by two. अब आपको याद दिला दें एक फार्मूला होता है sine two theta is equal to two sine theta, sorry हाँ यहाँ पे आप इसी को सीधे सीधे याद रखिएगा, sine theta is equal to, ठीक है, sine theta is equal to formula होता है sine theta by two into cos theta by two, यानी इतने के प्लेस पे आप क्या लिखोगे, ओनली साइन थीटा लिख दोगे। तो चलिए इसको हम लोग लिख देते हैं one by two R square into sine theta लिख देंगे। इस तरीके से हम क्या कर लिए, यहाँ पर साइन थीटा तक पहुंच चुके हैं, यानी इस जो ट्रायंगल के एरिया को हमको चाहिए था उस एरिया को भी हमने क्या कर लिया, कैलकुलेट कर लिया। अब हम बात करेंगे minor area of minor segment. तो लिख दिए यहाँ पर क्या चीज, एरिया ऑफ माइनर segment, ठीक है, is equal to minor segment का एरिया हमको चाहिए तो हम क्या करते हैं, पूरे सेक्टर के एरिया को लिखते हैं एरिया ऑफ माइनर segment, तो लिख दिए एरिया ऑफ माइनर सेक्टर, ठीक है, माइनस यहाँ पे area of triangle, area of triangle कौन सा, O P Q, O P Q की बात कर लिए। इस तरीके से यहाँ तक तो हम पहुँच गए। अब एरिया ऑफ सेक्टर की बात कर लें तो ये क्या होता है भाई, theta by three sixty into क्या, पाई आर स्क्वायर होता है, ठीक है। यहाँ पे थीटा की बात हुई थी, टोटल कितना एंगल है, थीटा है, तो theta by three sixty into pi r square minus area of triangle की अभी हमने बात किया था, तो ये one by two r square into sine theta हो जाएगा। यहाँ आपका ये क्या है, फॉर्मूला है। इसमें आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे पाई थीटा या थीटा पाई लिख सकते हैं, हम लिख दिए इसको pi theta by three sixty, R square को कॉमन कर लेंगे, माइनस वन बाई टू, चलिए इसको एक साथ लिख देते हैं, R square by two into sine theta और बाहर कौन चला गया, यहाँ से आर स्क्वायर बाहर आ गया। इस तरीके से आपका ये क्या हो गया, एक्यूरेट फार्मूला हो गया। देख लीजिएगा, फार्मूले को याद रखना भी है और किस तरीके से कैलकुलेशन किया गया ये भी, क्योंकि हम ज़्यादातर क्वेश्चन में ट्रायंगल का एरिया जरूरी नहीं है इसी मेथड से सॉल्व करें। हो सकता है वो ऐसा ट्रायंगल हो जिसका बेस दिया हो, हाइपोटेनियस दिया हो, यहाँ पे परपेंडिकुलर आपको जो ओएम चाहिए था वो दिया हो। आप क्या करिएगा, इस तरीके से तब नहीं सॉल्व करेंगे, हम one upon two base into height से सॉल्व कर लेंगे। यानी आपको इस ट्रायंगल के एरिया को सॉल्व करना ही पड़ेगा। क्यों? क्योंकि आपको इस सेक्टर के एरिया से ट्रायंगल के एरिया को माइनस कर देने मात्र से ही माइनर segment का एरिया पता चल जाता है। और अगर आपको आवश्यकता है मेजर segment का एरिया कैलकुलेट करने के लिए, तो आप क्या करेंगे, पाई आर स्क्वायर में से इस माइनर segment के एरिया को माइनस कर देंगे। ठीक है, तो करना क्या है, पाई आर स्क्वायर लिखिएगा माइनस इतना टोटल, तो आपको ये पता चल जाएगा जितना पोर्शन ये बाहर का छूट गया उसका एरिया क्या होगा। क्या होगा वो आंसर यहाँ पे, पाई आर स्क्वायर टोटल क्या होगा, सर्किल का area, pi r square minus area of minor segment, इतना पूरा पूरा लिख देंगे। ठीक है, तो इस तरीके से वो भी आपका क्या हो जाएगा, एक्यूरेट क्वेश्चन सॉल्व होकर के सामने आ जाएगा। अब हम बात कर लें दो क्वेश्चन की। ठीक है, find the area of this segment of circle. यहाँ आपको क्या करना है, एक एरिया को कैलकुलेट करना, लेकिन किस चीज़ के segment की। एक बात और इसी के साथ साथ कर लेनी चाहिए हमको यहाँ पे साइन के कुछ खास खास वैल्यू, क्योंकि इस फार्मूले में देखिएगा ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो एक आ चुका है। उस ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो में आपको कहीं ना कहीं एंगल दिया जाता है और एंगल के साथ साथ कैलकुलेशन भी आपको करने आना चाहिए। तो एंगल की वैल्यू जैसे हम बात कर लें अभी साइन 120 की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, आप साइन 30 की वैल्यू जानते होंगे, साइन आपका 50 सॉरी 60 की वैल्यू जानते होंगे, 45 की वैल्यू जानते होंगे, 90 की वैल्यू भी जानते होंगे, लेकिन 120 के लिए अगर नहीं पता तो ये लिख दीजिएगा 90 प्लस 30 इज इक्वल टू ये जो होगा कास 30, और कास 30 की वैल्यू वन रूट थ्री बाई क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। और उसी के साथ साथ 150 की अगर पूछ ले कोई तो इसको लिख दीजिएगा sine 90 plus sixty is equal to ये भी हो जाएगा कास 60, और कास 60 की वैल्यू वन बाई टू होता है। तो ये दो वैल्यू आपको चाहिए तब जा कर के आप अगर कहीं साइन 180 की बात होगी तो 180 यहाँ पे बन नहीं पाता, चलिए लिख देते हैं साइन 180 की अगर बात करेंगे तो वो जीरो आएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप क्या करिएगा, इस तरीके का वैल्यू कहीं आता है, जैसे आपको यहाँ पे वैल्यू पुट करने के लिए आएगा क्वेश्चन में, जैसे यहाँ पे 120 डिग्री दे दिया तो आपको क्या आना चाहिए, साइन 120 की वैल्यू आपको पता होनी चाहिए, तभी आप इसे सॉल्व कर पाएंगे, नहीं तो नहीं कर पाएंगे। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की अगर हम बात कर ले तो यहाँ पर find the area of this segment of circle, आपको यहाँ पे किसी सर्कल के segment के एरिया को कैलकुलेट करना है। That the angle of a sector is 120 degree, यानी आप यहाँ क्या करोगे, सबसे पहले theta is equal to 120 degree write कर दोगे।
And the radius of the circle is one sorry twenty one degree, तो आर इज इक्वल टू लिख दीजिएगा ट्वेंटी वन सेंटीमीटर, डिग्री नहीं है सॉरी ट्वेंटी वन सेंटीमीटर है। तो आप क्या करेंगे, एरिया ऑफ माइनर segment आपको चाहिए, तो एरिया ऑफ माइनर segment, ठीक है, इसको अगर आप कैलकुलेट करते हैं तो आप सबसे पहले उस फार्मूले को लिख दें, क्या है, theta by three sixty into pi, R square को हम बाहर कर लिए हैं, एक मिनट, आर स्क्वायर को जब हम बाहर कर लेंगे तो ये आर स्क्वायर यहाँ बचेगा नहीं, ये बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई, इसको आप क्या करिएगा बिल्कुल सही कर लीजिएगा, ठीक है। आर स्क्वायर को हम कॉमन कर लिए तो वो बाहर चला जाएगा, यहाँ पे नहीं रहेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से इसको भी यहाँ पे हम कर लेते हैं, क्या वन बाई टू ये हो जाएगा साइन थीटा और बाहर कौन है, आर स्क्वायर है, तो इस तरीके से आप लिख लेंगे। थीटा की वैल्यू कितना वन हंड्रेड ट्वेंटी हो गया और अपान में थ्री हंड्रेड सिक्सटी हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो गया पाई, यानी पाई की वैल्यू आप रख दीजिएगा ट्वेंटी टू अपान क्या चाहिए सेवन माइनस वन अपान टू, और ये हो गया साइन थीटा की जगह पर लिख दीजिएगा वन हंड्रेड ट्वेंटी और बाहर कौन है आर स्क्वायर, तो ट्वेंटी वन का होल स्क्वायर हो जाएगा। जीरो से जीरो कैंसिल कर दीजिए, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स होता है, ये लिख दीजिएगा, तो one upon three into twenty two upon seven लिख दीजिए, ट्वेंटी टू अपान सेवन, और यहाँ पे minus one upon two, sine one hundred twenty की value root three by two होता है, तो रूट थ्री बाई टू भी आप राइट कर दीजिए, और ये हो गया ट्वेंटी वन का होल स्क्वायर। और आप अगर लिखना चाहते हैं तो ये twenty two upon twenty one हो गया, माइनस यहाँ पे रूट थ्री बाई फोर हो गया, और ये twenty one into twenty one लिख दीजिए, ठीक है। एक ट्वेंटी वन को भेजें अंदर जाके मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टू, मल्टीप्लाई होते ही इससे ये क्या होगा कैंसिल हो गया माइनस, और यहाँ पे ट्वेंटी वन रूट थ्री लिख दीजिएगा, twenty one root three by four, और बाहर कौन हो गया एक ट्वेंटी वन, आप इस साइड लिख दीजिए ताकि ये पता चलिए कॉमन के फॉर्म में है, ये सेंटीमीटर स्क्वायर के फॉर्म में आपका आंसर हो जाता है, ठीक। इसी तरीके से सेकंड क्वेश्चन भी है, एक कार्ड पी क्यू की बात हो रही है, तो यहाँ पी क्यू पहले से हम बना के रखे हुए, इस कार्ड पी क्यू के लिए इसको क्या कर लेना है, सिंप्लीफाई करना है। तो ये कार्ड पी क्यू की अगर बात हो रही है तो उसी के साथ साथ ये भी पता होगा कि कितना डिग्री एंगल वहाँ पर वो सेंटर पे बना रहा होगा। तो चलिए जो भी इंफॉर्मेशन है उस इंफॉर्मेशन को बात करते हैं, लिखते हैं। P Q of a circle of the radius ten centimetre, R is equal to यहाँ पे टेन सेंटीमीटर है, लिख दीजिए, ठीक है। And make right angle at the centre of this circle, तो थीटा इज इक्वल टू कितना राइट एंगल है तो कितना लिखेंगे आप नाइन्टी डिग्री लिख देंगे। और find the area of the minor segment, तो एरिया ऑफ माइनर segment की बात करेंगे, एरिया ऑफ माइनर segment की अगर बात कर लें तो वो कितना हो जाएगा इज इक्वल टू Pi theta by three sixty minus यहाँ पे क्या लिख देंगे, one upon two sine theta, और बाहर कौन है, आर स्क्वायर है। तो पाई की वैल्यू आप जानते हैं कितना होता है, थ्री पॉइंट वन फोर लिख दीजिए। थीटा के प्लेस पे आप क्या रखिएगा, नाइन्टी रखिएगा, अब बाई थ्री सिक्सटी हो जाएगा, minus one by two sine ninety हो जाएगा, और बाहर कौन है, आर स्क्वायर। आर स्क्वायर मतलब यहाँ पे टेन का स्क्वायर हो जाएगा, लिख दीजिए टेन का स्क्वायर। ठीक, इतना काम कर लेने के बाद से नाइन्टी फोर जा ये हो जाएगा आपका थ्री हंड्रेड सिक्सटी, और ये ओवरऑल हो गया वो three point one four upon four, और माइनस साइन नाइन्टी की वैल्यू वन होता है तो ये वन बाई टू लिख दीजिएगा, और ये टेन का स्क्वायर लिख दीजिएगा। ठीक है, टेन का स्क्वायर यानी क्या हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा, इसको सीधे सीधे सौ लिख दीजिए आप। अब अंदर मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये हो जाएगा three point one four into hundred by four minus hundred by two, इसको कैंसिल कर देंगे फिफ्टी हो जाएगा, और इसको कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। Three point one four into twenty five minus fifty हो जाएगा। अब क्या करिएगा, इसको इससे मल्टीप्लाई कर देंगे, तो मल्टीप्लाई कर देने से यहाँ पे देखिए क्या आ जाता है, three one four into twenty five से मल्टीप्लाई करना है, तो ये हो जाएगा आपका क्या चीज़, फाइव फोर जा ट्वेंटी हो गया, तो ट्वेंटी को आप यहाँ जीरो लिख दीजिए, टू कैरी हो गया, फाइव वन जा फाइव टू सेवन हो जाएगा, फाइव थ्री जा फिफ्टीन हो गया, ये हो जाएगा टू फोर जा एट, टू हो गया, थ्री टू जा सिक्स, ये फाइव सॉरी जीरो हो गया, एट और सेवन को फिफ्टीन लिख सकते हैं, फाइव टू सेवन एट हो जाएगा, सिक्स वन सेवन, ठीक है, तो यहाँ पे आप क्या लिखिएगा सेवेंटी एट, अगर थ्री पॉइंट वन फोर था तो सेवेंटी एट यहाँ लिख दीजिएगा, seventy eight point five zero minus fifty, तो फिफ्टी को आप यहाँ से माइनस कर देंगे तो ये हो गया फिफ्टी, ये हो गया एट और ये कितना हो जाएगा टू, तो टोटली कितना हो जाएगा twenty eight point five centimetre square आपका यहाँ पर आंसर। इस तरीके से आपका ये क्या हो जाता है, माइनर segment को भी आप कैलकुलेट कर लेते हैं। अगर आपसे मेजर segment कैलकुलेट करने के लिए कह दिया जाए तो क्या करिएगा, पाई आर स्क्वायर लीजिएगा, माइनस इस माइनर segment को कितना ट्वेंटी एट पॉइंट फाइव को माइनस कर दीजिएगा। पाई की वैल्यू आप जानते हैं थ्री पॉइंट वन फोर, आर की वैल्यू आप यहाँ से रख के सिंप्लीफाई कर देंगे तो आप मेजर segment तक भी पहुँच जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। यानी माइनर segment तो आपको हर हाल में कैलकुलेट करना ही करना है, फिर जा करके आप मेजर segment तक पहुँच जाएंगे। ठीक है, पाई आर स्क्वायर में से माइनर segment को माइनस कर देना है। ठीक, तो इस तरीके से आपका ये टॉपिक कंप्लीट होता है। तो वीडियो अगर आपको पसंद है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें, क्योंकि आपके साथ साथ आपके फ्रेंड्स का भी क्या होना चाहिए, फ़ायदा होना चाहिए। और उसी के साथ साथ मेरा कुछ पर्सनल इशू तो नहीं है, पर इतना तो है कि मैं जिस रास्ते पे चल रहा हूँ वो रास्ता मेरे लिए क्या है, थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि इतना जल्दी कोई भी यूट्यूबर सक्सेस नहीं पाता। बट मेरे साथ तो ऐसे ही हो रहा है, क्योंकि भाई एक साल लगभग हो चुका हमको काम करते हुए, फिर भी इतना अचीवमेंट हमको मिला नहीं है। बट मैं हार नहीं मानने वाला हूँ, काम तो करता ही रहूँगा, हमेशा करता रहूँगा, थोड़ा सा रुक भी सकता हूँ, बट हार नहीं मानने वाला हूँ।
सक्सेस तो मिलेगी ही मिलेगी किसी न किसी दिन, पर अगर आप लोगों का साथ हमारे साथ बना रहे तो ठीक है। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि फ्यूचर में अन्य वीडियो को भी अगर हम डालते हैं तो आप तक सबसे पहले पहुंचे, ठीक है। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय।